Welcome dear students, Discovery classes में एचआर सर आप लोगों का फिर से हार्दिक अभिनंदन करते हैं, वेलकम करते हैं और स्वागत करते हैं। डियर स्टूडेंट्स, हम पढ़ रहे हैं पशुओं की विभिन्न नस्लें और उसी क्रम में आज की क्लास में हम बात करेंगे ऊंट की विभिन्न नस्लों के बारे में। ऊंट की विभिन्न नस्लों से संबंधित कंफ्यूजन जो भी है आपके दिमाग में उसको ख़त्म कर देंगे। मैं तुम्हारा मूल जी को भी कंफ्यूजन ख़त्म कर दूं, मूल जी ने भी मजाक मजाक में बता दूं कि भाई ऊंट की कौन कौन सी नस्ल है। बताइयो मैं एक दिन मैं मूल जी ने क्यों भाई ओ मूल जी, बोले गुरुजी काई, मूल जी बोले गुरुजी काई, मुको भाई तू बीकानेर जाजे, तू बीकानेर जाजे, ठीक है, और खर्रा साहब तानी कच्छी लियाजे। मूल जी तू बीकानेर जाजे और खर्रा साहब तानी काई लियाजे, कच्छी लियाजे। मूल जी बोले भाई गुरुजी मैं तो कौन लियाऊं, थारा काई हो रहा है? मैं कहा भैया मेरे तो पथरी हो रही है। तो मूल जी बोले कत्ता एम एम की? तो मैं क्यों भैया नौ एम एम की। कत्ता एम एम की? नौ एम एम की पथरी हो रही है मूल जी, तू ही बीकानेर जा और खर्रा साहब तानी कच्छी लिया, ठीक है। तो ई में कौन कौन सी नस्ल आ गई? तो देखो भाई कौन कौन सी नस्ल है। बीकानेरी, पहली बीकानेर जाजे, तो बीकानेरी जा जे, जालोर जैसलमेर। खर्रा साहब तानी, खर्रा सू खर्राई, खर्रा साहब तानी कच्छी लियाजे, तो कच्छी ये भी ऊंट की नस्ल है। और नौ एम एम की पथरी होगी, नौ एम एम की मतलब एम सू मेवाड़ी, मारवाड़ी, फिर मेवाड़ी, मेवाती और मालवी, एम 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 एम, ठीक है। तो ये सब क्या है? ऊंट की पंजीकृत प्रमुख नस्लें हैं भारत की। कौन कितनी नस्लें हैं? नौ। बीकानेरी, जालोरी, जालोरी, जैसलमेरी, खर्राई, कच्छी, मेवाड़ी, मारवाड़ी, मेवाती और मालवी, ये मान्यता प्राप्त या पंजीकृत नौ नस्लें ऊंट की हैं। अब इन नस्लों के बारे में अपन बात करेंगे, ठीक है। कौन कौन सी नस्ल हैं भाई? पहली बात अपन चर्चा करेंगे बीकानेरी नस्ल के बारे में। बीकानेरी नस्ल क्या है? बीकानेरी नस्ल जो है मुख्यतः बीकानेर में पाई जाती है। इसके अलावा गंगानगर, अनूपगढ़, फलोदी, सीकर, सीकर चूरू झुंझुनू, ठीक है, शेखावाटी में, और नागौर, ठीक है, यहां पर यह नस्ल पाई जाती है राजस्थान में। इसके अलावा राजस्थान के जो पड़ोसी राज्य हैं, पंजाब व हरियाणा के जो समीपवर्ती क्षेत्र हैं, उनमें भी बीकानेरी नस्ल पाई जाती है। खास बात क्या है बीकानेरी नस्ल की? ये कि ये तीन नस्लों का के कॉम्बिनेशन से के संकरण से बनी है। कौन सी नस्ल तीन नस्लों के संकरण से बनी है? तो आप बताएंगे बीकानेरी। कौन कौन सी तीन नस्लें हैं? sindhi, बलूची और अफगानी।
sindhi, बलूची और अफगानी। sindhi सिंध की, बलूची बलूचिस्तान की, अफगानी अफगानिस्तान की। इन तीनों नस्लों के संकरण से बनी ऊंट की नस्ल कौन सी है? बीकानेरी। बीकानेरी मिक्सचर है। कैसे है भाई? इसमें sindhi भी है, इसमें बलूची भी है, इसमें अफगानिस्तान नस्ल के भी गुण हैं। ठीक है, विश्व की सबसे सुंदर, विश्व की सबसे सुंदर नस्ल है किसकी? ऊंट की। ऊंट की विश्व की सबसे सुंदर ऊंट की नस्ल कौन सी है? तो आप बताएंगे बच्चा बीकानेरी। टेस्ट बीकानेरी नमकीन का अच्छा है। और सबसे ऊंट की सुंदर नस्ल कौन सी है बच्चा? बीकानेरी है। इसमें स्टॉप व झीरपा पाए जाते हैं। प्रश्न पूछ लेते भाई स्टॉप क्या होता है? स्टॉप का मतलब होता है कि जो ललाड़ होता है ऊंट के, ऊंट के ललाड़ के बीच में एक गड्ढा पाया जाता है। इस गड्ढे को अपन क्या कहते हैं? स्टोप कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चा? स्टोप। ऊंट के ललाट के ऊपर जो गड्ढा पाया जाता है, जो डिप्रेशन पाया जाता है, उस गड्ढे या डिप्रेशन को क्या कहते हैं बच्चा? स्टोप कहते हैं। समझ गए? और झीरपा क्या होता है? ऊंट जो होता है, जो बीकानेरी ऊंट जो होता है, उसकी आंखों और कानों और गले पर लंबे लंबे बाल पाए जाते हैं। आंखों पर लंबे बाल, कानों पर लंबे बाल और गले पर लंबे जो बाल पाए जाते हैं उनको कहते हैं झीरपा। याद रखना भाई, झीरपा क्या होता है, प्रश्न यहां से बनता है। ठीक है बच्चा। और खास बात क्या है, तीनों नस्लों की विशेषता इसमें पाई जाती है। कौन कौन सी तीनों नस्लें हैं? sindhi है, बलूची है, अफगानी है। तीनों नस्लों की यह जुबानी है। कौन सी? बीकानेरी। किस काम में आता है? बोझा ढोने में और कृषि कार्यों के लिए यह उपयोग में लिया जाता है। अब अगली, अगली नस्ल है जालोरी। ठीक है, मूलजी तू बीकानेर जाजे। जाजे का मतलब जालोरी व जैसलमेरी। जालोरी की क्या खास बात है? यह जालोर व सांचौर में तो पाई जाती है, इसके अलावा सिरोही में भी पाई जाती है और बालोतरा में भी पाई जाती है। और देवासी जाति जो होती है ऊंटों की, उस, उस जाति द्वारा पाली जाती है। देवासी जाति के द्वारा कौन सी ऊंट की नस्ल राजस्थान में पाली जाती है? वह है जालोरी। जालोरी देवासी, जालोरी देवासी। याद रखेंगे कहां कहां जालोरी है। जालोर में तो पाई जाएगी, याद करने वाली खास बात नहीं है। सांचौर में भी पाई जाती है, सिरोही में भी पाई जाती है और बालोतरा में भी पाई जाती है। और क्या खास बात है जालोरी की? झीरपा एब्सेंट होता है, इसमें झीरपा नहीं पाया जाता। झीरपा मतलब क्या है कि आंखों पर, कानों पर और गले पर लंबे बाल नहीं पाए जाते जालोरी नस्ल के ऊंटों में। ठीक है, जालोरी के बाद पढ़ेंगे जैसलमेरी। क्या खास बात है जैसलमेरी की? भाई जैसलमेर में पाई जाती है, बॉर्डर पे है, इसलिए बीएसएफ के जवान जो होते हैं ना, इन्हीं ऊंटों को काम में लेते हैं, जैसलमेरी ऊंटों को काम में लेते हैं। ध्यान रखना। सिंध जो है उसकी थार पारकर नस्ल से उत्पन्न इसको माना जाता है।
बाड़मेर, जोधपुर, फलोदी और बालोतरा, जैसलमेर के अलावा इन क्षेत्रों में भी ये पाया जाता है ऊंट। बाड़मेर में, जोधपुर में, फलोदी में और बालोतरा में भी यह ऊंट पाया जाता है। कौन सा? जैसलमेरी नस्ल का ऊंट। सवारी के लिए भी आप बैठ करके सवारी कर सकते हैं भाई। बीएसएफ वाले इसको साथ तो लेके नहीं जाएंगे घुमाने, सीमा का भ्रमण करवाने, उसके ऊपर बैठ के ही तो जाएंगे ना, सवारी करने के, सवारी करके जाएंगे ना। इसके अलावा ऊंट दौड़ हेतु भी यह प्रयुक्त होता है। ऊंट दौड़ में भी इसको काम में लिया जाता है। ऊंट दौड़ हेतु कौन सा, ऊंट की कौन सी नस्ल काम में ली जाती है? तो आप बताएंगे भाई जैसलमेरी। और क्या खास बात है, यहां से प्रश्न बनता है भाई, प्रथम विश्व युद्ध में महाराजा गंगा सिंह के गंगा रिसाला में ऊंट की कौन सी नस्ल प्रयुक्त की गई थी, काम में ली गई थी? ग-, ऊ-, ग-, महाराणा गंगा सिंह के गंगा रिसाला में प्रथम विश्व युद्ध के दौरान ऊंट की कौन सी नस्ल उपयोग में ली गई थी? तो वह है जैसलमेरी। कौन सी नस्ल बच्चा? जैसलमेरी। ठीक है बच्चा, नेक्स्ट और देखिए, सेना व पुलिस के जवानों द्वारा गश्त में प्रयुक्त होती है। सीमा पर गश्त लगाते हैं ना सेना के जवान, पुलिस के जवान, वो, वो जब वो गश्त लगाते हैं रेगिस्तानी इलाकों में तो कौन सी नस्ल काम में लेते हैं, कौन सी नस्ल उपयोग में ली जाती है? जैसलमेरी। याद रखना, प्रश्न तो बनता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। यहां पर कई बार पूछ लेते हैं बीएसएफ के जवानों के द्वारा जो गश्त के लिए कौन से ऊंटों की कौन सी नस्ल काम में ली जाती है, तो आंसर क्या हो जाएगा? जैसलमेरी। अब देखिए, मूलजी थे जैसलमेर, बीकानेर, जाजो। मूलजी, बीकानेर, जाजे, तो जालोर जैसलमेर हो गया। और खर्रा साबतानी, खर्रा का मतलब खर्राई, खर्राई जो नस्ल है ऊंट की उसको दरियाव तरु भी कहते हैं। दरिया तरु, दरिया में उतरू, दरिया तरु, दरिया में तैरने वाला, ठीक है, दरिया तरु, ऐसे याद कर सकते हैं। तो खास बात क्या है, खरियाई नस्ल को दरिया तरु नस्ल भी कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि ये समुद्र के पानी में तैर सकते हैं, इसलिए इसको क्या कहते हैं बच्चा? दरिया तरु नस्ल भी कहते हैं। कौन सी नस्ल को दरिया तरु, तरु नस्ल कहते हैं? खर्राई, ठीक है, खर्राई नस्ल को कहते हैं। और यह दलदली क्षेत्र में भी पाई जाती है और मैंग्रोव जलवायु में रहने के लिए उपयुक्त है। जहां दलदल, कीचड़, मार्श, मीथेन गैस जहां पर निकलती है उस क्षेत्र में खर्राई नस्ल पाई जाती है ऊंट की, दरिया तरु नस्ल पाई जाती है। प्रश्न यहां से बनता है, ठीक है। नेक्स्ट और देखेंगे कहां पाई जाती है? कच्छ गुजरात में, ठीक है, कच्छ गुजरात में और करनाल हरियाणा में। कौन सी नस्ल पाई जाती है? खर्राई नस्ल पाई जाती है कच्छ गुजरात में और करनाल हरियाणा में, ठीक है बच्चा। नेक्स्ट और देखेंगे भाई कौन सी नस्ल है? कच्छी। खर्रा साबतानी कच्छी लियाजे, ठीक है। मूलजी, ओ मूलजी तू बीकानेर जाजे और खर्रा साबतानी कच्छी ल्याजे। क्यों?
थे लिया वो मूल जी बोले बोले नहीं मैं तो नहीं ला सकता। गुरु गुरु जी ने बोला मैं तो नहीं ला सकता भाई। तो फिर क्यों नहीं ला सकते? नौ एम एम की पथरी हो रही है। कत्ता एम एम की? नौ एम एम की। ठीक है, तो कच्छी ल्याजे, कच्छ का रण। कच्छी किसकी नस्ल है? ऊंट की नस्ल है। कच्छ का रण व बनासकांठा में ये पाई जाती है। कच्छ का रण में और बनासकांठा गुजरात में ये पाई जाती है। भारी नस्ल है और दिखने में ये भद्दे लगते हैं। ठीक है, दिखने में बेकार लगते हैं, भद्दे लगते हैं, ज़्यादा सुंदर नहीं लगते। सुंदर तो बीकानेरी लगते हैं, बीकानेरी ऊंट सुंदर लगते हैं। स्टोप व झीरपा का अभाव होता है इसमें, स्टोप व झीरपा का अभाव होता है। कौन सी नस्ल में? कच्छी नस्ल में स्टोप भी नहीं पाया जाता और झीरपा भी नहीं पाया जाता। स्टोप व झीरपा का इसमें क्या होता है बच्चा? अभाव होता है। और ये दलदली जलवायु के अनुकूल हैं, दलदली जलवायु में ये पाए जाते हैं। बात समझ में आ गई होगी। दलदली जलवायु में भी ये भी पाए जाते हैं, कच्छी भी, और खर्राई जाती है, खर्राई नस्ल के जो ऊंट है ना वो भी दलदली जलवायु में पाए जाते हैं। अब देखिए नेक्स्ट कौन सी? नौ एम एम की। एम एम का मतलब एक एम सु तो गो मेवाड़ी, तो ये मेवाड़ी नस्ल छठे नंबर की नस्ल है जो मान्यता प्राप्त ऊंट की नस्ल है। और उदयराज, उदयराज का मतलब उदयपुर, राज का मतलब राजसमंद, भील डूबा, उदयराज भील डूबा, भील से मतलब भीलवाड़ा, डूबा का मतलब डूंगरपुर बांसवाड़ा। ये राजस्थान के इन जिलों में ये पाई जाती है। कौन सी? मेवाड़ क्षेत्र जो कहलाता है, उदयराज, भीलवाड़ा, डूंगरपुर और बांसवाड़ा, इनमें ये पाए जाते हैं। इसके अलावा मध्य प्रदेश का जो मंदसौर व नीमच क्षेत्र है उसमें भी ये नस्ल पाई जाती है। कौन सी नस्ल पाई जाती है भाई? मेवाड़ी नस्ल पाई जाती है, ये ध्यान में रखना। और मेवाड़ी को आप पहाड़ी पढ़ लें तो ज़्यादा याद हो जाएगा। पहाड़ी क्यों पढ़ ले भाई? ये पहाड़ी क्षेत्र है। और दूसरी बात, पहाड़ी इलाकों में के अनुकूल है। पहाड़ी इलाकों के अनुकूल ऊंट की नस्ल कौन सी है? तो आप बताएंगे मेवाड़ी, खाए रेवाड़ी जाए पहाड़ी में। ठीक है, और इसकी खास बात एक, एक और विशेष लक्षण मेवाड़ी नस्ल का क्या कि भाई मेवाड़ी नस्ल के जो ऊंट हैं उनका नीचे वाला होठ जो होता है वो जनरली लटका रहता है। नीचे का होठ लटका करके पहाड़ी पर चढ़ जाते हैं। ठीक है, वो ही मेवाड़ी ऊंट कहलाते हैं। तो मेवाड़ी ऊंट की खास बात क्या है? नीचे का होठ लटका रहता है और ये पहाड़ी क्षेत्रों में पाए जाते हैं, इसलिए इनके पैरों के तलवे जो होते हैं ना, पैर तो भारी होते ही हैं और तलवे जो होते हैं वो मोटे होते हैं, काफ़ी टाइट मोटे, भारी पैर व तलवे मोटे। किसके? पहाड़ी क्षेत्र के मेवाड़ी ऊंट जो हैं उनकी ये खास बात है, होठ जो होता है नीचे लटका हुआ होता है, नीचे वाला होठ लटका हुआ रहता है। ये आप खास बात ध्यान में रखेंगे। दांत दिखेंगे जैसे कोलगेट कर रखी हो वैसे, है ना।
देखिए बच्चा नेक्स्ट मारवाड़ी, दूसरा एम जो है नौ एम एम की पथरी होगी तो एक एम तो पढ़ लिया, एक और एम है मारवाड़ी नस्ल। मारवाड़ी, मारवाड़ किस क्षेत्र को कहते हैं? जोधपुर का जो क्षेत्र है उसको मारवाड़ कहते हैं। तो कौन कौन से हैं यहाँ पर? फलोदी में, बालोतरा में, बाड़मेर में, जालोर में, नागौर में, पाली व सीकर के कुछ भागों में जोधपुरी या मारवाड़ी नस्ल के ऊंट पाए जाते हैं। ये खास बात ध्यान में रखेंगे, थोड़ी थोड़ी बातें। अब है नौ एम एम की भाई, नौ एम एम की, तो दूस-, तीसरा एम क्या है? मेवाती, मेवात क्षेत्र। मेवात क्षेत्र में जो ऊंट की जाति पाई जाती है उसको मेवाती कहते हैं और ये अलवर व भरतपुर में पाए जाते हैं। किसमें? अलवर व भरतपुर में पाए जाते हैं। सवारी व बोझा ढोने के लिए उपयुक्त हैं, सवारी व बोझा ढोने के लिए उपयुक्त हैं, ये ध्यान में रखना भाई, ठीक है। अब नेक्स्ट लास्ट जो जनजाति, जो ऊंट की नस्ल है वह कौन सी है? मालवी। मालवी क्षेत्र, मालवा प्रदेश है ना, कौन सा है मालवा क्षेत्र? मंदसौर मध्य प्रदेश। मंदसौर मध्य प्रदेश का जो मंदसौर जिला है उसका मालवा क्षेत्र जो है उसमें मालवी नस्ल के ऊंट पाए जाते हैं। और इस ऊंट का रंग किस प्रकार होता है? ऑफ वाइट रंग। एग्जाम में आ जाए ऑफ वाइट रंग ऊंट की कौन सी नस्ल का होता है, तो आप बताएंगे मालवी। या प्रश्न पूछ ले कि मालवी नस्ल के ऊंटों का रंग किस प्रकार का होता है, तो आप बताएंगे ऑफ वाइट रंग होता है, ठीक है। और यह सबसे छोटी भारतीय नस्ल है। और यह क्या है बच्चा? सबसे छोटी भारतीय नस्ल है। इसके अलावा और अन्य ऊंट की नस्ल भी पाई जाती है, जिनको कोई इनमें से जो नस्ल है उनको कई नामों से भी जानते हैं। तो वो कौन-कौन सी है भैया, एग्जाम में आ जाए। गोमठ का ऊंट बहुत बार पूछा जाता है। गोमठ नस्ल का ऊंट कहाँ का प्रसिद्ध है? फलोदी का। फलोदी अब जिला है, ठीक है ना, फलोदी का। nachana जैसलमेरी किस्म का ऊंट जो है उसी की एक नस्ल है nachana, जैसलमेर का प्रसिद्ध है। अलवरी अलवर का है। और sindhi इंपॉर्टेंट प्रश्न है, sindhi किसकी नस्ल है? तो आप बताएंगे ऊंट की। sindhi किसकी नस्ल है? ऊंट की नस्ल है। तो डियर स्टूडेंट्स, ये थे कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न, महत्वपूर्ण बातें ऊंट की विभिन्न नस्लों से संबंधित। क्लास अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और शेयर जरूर कर देना। Thank you, धन्यवाद।